हेलो दोस्तों I hope आप सभी safe होंगे, healthy होंगे और अपनी knowledge को बढ़ा रहे होंगे मेरा नाम है संदीप and I welcome you all to trick it तो दोस्तों mountains की बात कर रहे थे mountain ranges और जो peaks है हमारी उनकी बात हम कर रहे थे एक video cover हो चुका है ये है second video और इसमें हम बात करेंगे जो हमारा North Eastern region है उसमें बहुत सारे mountains पढ़ते हैं और exam perspective से भी बहुत important हो जाता है उनका sequence बगर बहुत पूछा जाता है तो काफी detail में हम cover करेंगे और बहुत ध्यान से आप आखरी तक इस video को देखें और साथी अगर आपको ये videos helpful लगती है तो YouTube को भी बताओ कि ये videos helpful है अच्छी है और आप ऐसा कैसे कर सकते हैं आप video को like करें उससे YouTube के algorithm को पता चलता है कि हाँ ये video अच्छी है और video की most peak कौन सी है यानि कि पश्चिमी दिशा में सबसे आखरी जो peak है हिमालियास की वो कौन सी है चार option आपको दे रखें I hope आप सभी को इसका अंसर पता होगा अगर आपने पिछली वीडियो को देखा है तो बहुत आसान question है सभी इसका answer करें चलिए आज की वीडियो में आगे चलते हैं तो दोस्तों पिछली वीडियो में मैं आपको बताई चुका हूँ कि जब हिमालियन रेंज की बात करते हैं तो मैंने आप लोगों को एक थोड़ा सा आइडिया दिया था कि कुछ इस तरीके से यहां उपर जमुएन कश्मीर से निकलती है और और नाचर कहते हैं सेंट्रल हमालिया और उसके बाद जो इधर का जो रीजन है उसको हम कह सकते हैं इस्टन हमालिया अब यहां पर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है जनरली हमको यह लगता है कि हमालियन रेंज जो है वो यहां जमुएन कश्मीर से लेकर अरुनाचल इसके बाद भी हमालियन रेंज आगे भी बढ़ती है और वो कुछ इस तरीके से हैं यह जो आपको हिस्सा दिख रहा है ना यह इतना जो हिस्सा दिख रहा है आपको यह भी हमालियन रेंजिस का ही पार्ट है तो इसको हम सब हमालियन रेंजिस भी बोलते है एक्शली इसके पीछे जो काफी सारे ज़ोगरिफिकल रीजन्स रहे हैं हमारी जो play tectonics होती है इनमें जब movement होती है उसकी वज़े से यह सारे के सारे changes होते हैं तो उसी की वज़े से यह change भी हुआ है और यह जो हिमालियन रेंज थी वो एक तरीक से यहां से यहां से निफूर प्रदेस तक है और प्रदेस से भी नीचे जो मिजोरम वाला इलाका है जो थिर्फउरा वाला रिजन है वहां तक हिमालियन रेंज पहुंचती है इस बात का आपको ध्यान रखना है तो यहाँ पे लिखाव हुआ है पूरवांचल या Eastern Himalias Actually जो मैंने आपको बताया है कि इधर जो मुड़ा हुआ एरिया है जो Himalias का उसको पूरवांचल Mountain Range के नाम से भी आपको बहुत जगद देखने को मिलेगा ठीक है इस रीजन को पूरवांचल Mountain Ranges कहा जाता है और इसके लावा मैंने आपको ये भी बताया था कि हिमालियास को हम केटेगराइज कर सकते हैं जैसे उपर वाले को मैंने बुला था Trans Himalias बोलते हैं उसके बाद Great Himalias बोलते हैं उसके बाद Lesser Himalias आ जाते हैं और उसके बाद आखरी माइ आउटर Himalias हो खत्म हो जाती है तो है और हमारे कि यहांपर नदिया है और नदिया जो दौर फॉर्मिशन हो रहे हैं उसके उपर तो यह थोड़ा सा आइडिया में आपको देना चाहता था कि कि इस तरीके से जो शुवालिक्स है वो आल्मोस्ट खत्म हो जाते हैं तो आपको उपर ग्रेटर हमालयास देखने को मिलेंगे उसके बाद कि जो सेंटर हमालयास है में जिसमें नेपाल वाला इजन आता है वो हम कवर नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमारी कंट्री का पार्ट नहीं है हाला कि अगर आप लोगं को वीडियो चाहिए उसके उपर तो वह भी मैं बना दूँगा लेकिन जो मैं मॉआंसे हम मॉंटर नम्हीं जिसको देखना स्टार्ट करें के तो सबसे पहली जो आपको पीक देखने मिलेघी तो स्रीजन का मतलब क्या ह्कि ये हमारा एक स्टेट है सिक्किम कौन से येर में इंडिया का पार्ट बना थ है आप लोग मुझे कॉमेंट्स बता हैं, I hope आप लोग जो पुरानी वीडियोस हैं, उनको ना भूल रहे हों, ठीक है, तो मुझे कॉमेंट्स बता हैं, की सिक्किम as a state इंडिया का पार्ट कब बना था, तो यह सिक्किम है, और इस तरह आपको पता ही है कि नेपाल है, तो नेप है, उसके बाद जब हम second highest peak की बात करते हैं, तो वह आपको केटू देखने को मिलेगी, जिसको गौडविन ऑस्टन भी बोलते हैं, कहां पर इंडिया में देखने को मिलेगी, हाला कि जो पाकिस्तानी occupied कश्मीर है, वहां पर particular लिए देखने को मिलती है आपको, और तीसरे न को बताया था पिछली वीडियो में भी कि इंडिया की जब हम highest peaks की बात करते हैं, तो सबसे highest peak इंडिया की है, केटू, गौडविन ऑस्टन जिसे हम कहते हैं, जो पाकिस्तानी occupied कश्मीर वाला रीजिन है, वहां पर यह है, और अगर हम union territory की बात करें, तो लद्दाग की union territory आ इंडिया की और कामेट इंडिया की 4th highest peak है, यह भी आपको उत्राखंड में ही देखने को मिलती हैं, दोनों peaks, तो international level पे आपको इन सब्सक्राइब पर contradiction मिल जाते हैं, कि इंडिया की highest peak जो है, वो केटू नहीं है, लेकिन हम लोग को बताए कि जो कश्मीर है, वो पूरी तर करते हैं, और इसी रीजन में, जो सिक्क्म वाला रीजन है, वहां पर हमको एक हिमालियन रेइंज देखने को मिलेगी, उसका नाम क्या है, तो हम लोग को पता ही है कि यह हमारा state सिक्क्म, और इसके नीचे हमको एक state देखने को मिलता है हमारा, जिसका नाम है West Bengal, West Bengal कि अगर boundary बाउंडरी करें तो यहां पर बाउंडरी नहीं बनाई है असाम और वेस्ट बेंगल के बीचे तो कुछ इस तरह से बाउंडरी इस तरह असाम पड़ता है और यह पूर आपको नीचे वेस्ट बेंगल देखने को मिलता है यहां ठीक है तो सिक्किम और वेस्ट बेंगल की बा लिकिन अगर दाजलिंग सिटी की बात करें तो आपको नीचे देखने को मिलती है यहां पर वेस्ट बेंगॉल में ठीक है वेस्ट बेंगॉल का पार्ट है दाजलिंग और अगर दाजलिंग रेंज की बात करें तो यह है जो हमारे मिडल हमालयाज है या फिर जिसको हम लेसर ह हमालयाज बोलते हैं उसका ये पार्ट है और कंचंजंगा किसका पार्ट है ग्रेटर हमालयाज का ये बात आपको पता होनी चीए तो दाजिंग हमालयान रेंज के बाद अब हम थोड़ा आगे की तरफ चलते हैं और अरुनाचल प्रदेश में अब हम एंटर करते हैं तो रेखने को मिलेगा जिसका नाम है कांगटो ठीक है और कांगटो की अगर लोकेशन की बात करें तो ऊपर आपको पता हुने है यह जो रीजन है तिभत का रीजन है और यह अरुनाचल प्रदेश हो गया तो कांग प्रदेश हो गया तो गिव्व quickly ये उसके बौर्डर में आ हमारा हिमालयन रेंज है उसका इस्टन मोस्ट पीक है ठीक है पूर्वी दिशा में सबसे आखरी पीक जो है वो नामचा बारवा आपको देखने को मिलेगी तो यहां पर यह लिखा हुआ है इस्टन मोस्ट पीक ऑफ हिमालया और जो रिवर ब्रह्म पुत्रा है वो यहीं से ड इंडिया में एंटर कर जाती है और ब्रह्मो पुत्रा रिवर एक्शली यहां जब इधर आसाम में बाद में एंटर कर दिये तब इसका नाम पड़ता है उससे पहले इस रिवर को दिहांग बोलते हैं ठीक है दिहांग दिभांग रिवर भी आपको यहां पर देखने को मिल इस रिजन में जो आगे दिहांग में आके मिलती है और लोहित आके मिलती है फिर एक साथ मिलके ब्रह्मो पुत्रा का फॉर्मिशन करते हैं तो ध्यान रखके यहां से जो रिवर आती है उसको क्या बोलते हैं आप दिहांग रिवर बोलते हैं ब्रह्मो पुत्रा उसका नाम और बाग में पड़ता है तो नामचा भारवा से ही मुझा आती है तो यह तो होगी पीक स्यूंण अरोनाचर प्रदेश मेंदेख सी कांग तो अरोनाचर प्रधेश में आपको चार बड़ी बड़ी मेजर रेंजस भी देखने को मिलती है तो न आपको नीचे हमारा असाम है तो थोड़ा असाम में भी यह है और इसका नाम है डाफला उसके बाद जब आप थोड़ा उपर जाएंगे तो यहां पर आपको एक रेंज देखने को मिलते हैं मीरी ठीक है यह आपको पूरी तरह से अरुनाचर प्रदेश में देखने को मिलेग तो आपको अबोर रेंज देखने को मिलेगी अबोर हिल जिसको हम कहते हैं और आखरी में आपको यहां पर एक हिल रेंज देखने को मिलेगी जिसका नाम है मिश्मी तो चार रेंजिस आपको यहां पर देखने को मिलते हैं डाफला मीरी अबोर और मिश्मी इसका ओर बहुत मीरी अबोर और मिशमी अब इसमें दो एम आ जाते हैं तो लाइन में हम जो पहले छोटे होते हैं जिनकी हाइट कम होती है उनको आगे लगाते हैं तो इसलिए मीरी जो है उसका स्पेलिंग अगर आप देखें तो सिर्फ चार लेटर्स है इसमें तो मीरी आगया आएगा और म साउंड करता है ना तो मिशमी सबसे आखरी मा आएगा ऐसे भी आप याद रख सकते हैं तो डाफला मीरी अबोर और मिशमी आपको देखने को लेंगे अरुनाचल में इसलिए ये जो रीजन है इसको अरुनाचल हिमालयाज भी बोल दिया जाता है उसके बाद मिशमी जो हि बोलते हैं पूरवांचल माउंटेंज ठीक है एक्शली मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था ना या नाम चावारवा से जो ब्रम्मपुतर रिवर है जिसका नाम धिहांग रहता है पहले तो यहां से कुछ आती है और ऐसे चली आती है तो तो जो धिहांग रिवर ह है उसके इधर वाले जो रिजन है उसको पूरवांचल रेंजिस में तो इसलिए मिशमी जो है उसको पूरवांचल रेंजिस का पार्ट माना जाता है तो अरुनाचल में जो पीक्स हैं और जो मांटें रेंजिस हैं वो हमने देख ली अब हम जो पूरवांचल मांटें रें ठीक है, पठकाई, बं, हिल्स या रेंजिस आपको देखने को मिलेंगी, ङोकेशन अगर आप इसकी देखें थो आप देखेंगे, अरूणाचल प्रदेश यहां तक है, तो अरूणाचल प्रदेश में भी आपको यह देखने को मिलेगा, उसके लावा यहाँ पर असम वारा जो रीजन है उसमें भी आपको देखने को मिलेगा और नागा लेंड में भी देखने को मिलेगा तो तीन जो हमारे स्टेट्स हैं उनमें ये रेंजिस देखने को मिलती हैं जिसको पटकाई या पटकाई बम कहा जाता है एक्शली दोस्तो मैंने आपको बताया ना कि हिमालियन रेंज जो है वो कुछ इस तरीके से है ठीक है यहां से स्टार्ट हो रही है वो फिर यहां नीचे तक जा रही है तो यह एक ही रेंज है इसको अलग-अलग नाम दिये गए हैं जैसे कि पटकाई जो नाम है वो इस रीज लेवल्स पर ठीक है तो पटकाई बंब आपको यहां पर इसको नाम दिया गया है तो आप लोगो यादी होगा मैंने आपको ट्रिक बताई थी जो नौर्थ इसन स्टेट है उनको याद करने की अरुना मामी ठीक है तो अरू से अरुनाचल हो जाता है ना से नागालेंड हो पीक है जिसका नाम है सारामाटी ठीक है सारामाटी माउंटेन में आपको नागा जो हिल्स हैं उसमें देखने को मिलेगी है और इसको मैं कुछ इस तरह से ध्यान में रखता था कि इसको थोड़ा ओफेंड से में मतले ना बस एक आपको याद रखने का तरीक है तो नागाल तो आपने मनीपूर में तरीके से याद रखता था तो मनीपूर में आपको लाइमाडूल देखने को मिलेगे तो आपने मणी का नाम सब्सक्राइब, जो नाग मनी, फिल्मों में पहुत सबसकि नाग मनी वगयक्शना है, शक्तिमान आता था हुब तो मनी जो होती हो, गोल मटॉल होती यह दिया लइन नाग मनी पूर में आपको लाई मटॉल range देखने को मिलेगे वार्यम पूर के एक्ड़ पहला有人 देखने को मिलती है अब इनके बीच में यूट में और भी जानेंगे इस के बाद मनीपुर के बाद जब हम आगे बढ़ाएंगे तो मिजौरम में पहुंसते हैं था जब हमारा जो कंट्री इंडिपेंडेंट नहीं वाथ तब की बात कर लेते हैं तो असाम जो प्रोविंस होता था भूब बढ़ा हुआ करता था ठीक है तो यहां पूरे आखरी तक यह आसाम प्रोविंस ही हुआ करता था और इस डिस्टिक को जो इसका एक डिस्टिक था उसका नाम था लुसाई तो उसी के नाम से इस हיל का नाम रखा गया था लुसाई के लावा इसको लम सब्सक्राइब का ध्यान रखे अब यहां पर हिल के एकदम आंखरी में यहां पर एक माउंटेन दीशने से इसको बोलते हैं इसको इसको बांग फू़रे भी कहा जाता है तो मिश Durum की जो आंट फूरी है है वो है फांग फूई या फिर ब्लू माउंटेन इसका ध्यान रखें तो सीक्वेंस ऐसे भी पूछ जा सकता है आप से कि आप यहां से नौर्थ से जब साउथ की तरफ जाएंगे तो क्या सीक्वेंस रहेगा माउंटेन रेंज इसका तो आपको पता है जिस अब से उपर आपक मनी पूर में ही मनी से की मदी मट मर और यहां पर घू से और यहां अपर में इसका नाम बोल लिया, आता है जामपूई ठीक है तो जामपूई रेंज आपको कहां पर देखने को मिलेगी तरो पुरा में और यह एक तरह से extension है किसका Mizzou Hills का इसके लावा आपको यहां पर ऊपर एक रेंज देखने को मिलती है एक फिल देखने को मुलता है, इसको बोलते हैं बराइल, ठीक है, बराइल ये कहां पर आपको देखने को मिल रही है, ये आपका असाम हो गया, और ये आपका हो गया नागालेंड, तो यहां पर आपको बराइल देखने को मिलेगी, तो एक तरह से ये सारे के सारे जो भी हमने में और एक है मिखिर जब हम बात करते हैं एक यहां पर आपको पता है कि इस तरह से ब्रह्मपुत्र रवर रिवर और यहीं पर काजीरंगा नेशनल पार्ग भी मिलता है तो जो हमारा मिकर रेंज है, उसके नौर्थ में आपको ब्रह्मो पुत्रा और काजी रंगा नेशनल पार्ग देखने को मिलता है उसके बाद जो हम रैंगमा की बात करते हैं, रैंगमा एक ट्राइब है जो आपको असाम में भी देखने को मिलती है और मेजर लिया आपको नागालेंड में देखने को मिलती है और इसले कुछ टाइम में, I think 2021 की बात है ये लोग अपने लिए एक autonomous district council की demand कर रहे थे कि अपना administration जहां पर ये खुद से चला सकें तो काफी news में भी थे ये तो ध्यान में रखना है रेंगमा ट्राइब आपको असाम और नागालेंड में देखने को मिलती है इन फैक्ट जैसे हमने यहाँ पर बात की थे ना डाफला, मीरी, अबोर, मिश्मी ये सारे के सारे जो ranges हैं एक तरह से वहाँ जो tribes रहती हैं उनके नाम पर ही इन हिल्स के नाम भी रखे गए हैं तो ध्यान में रखे हैं मिकिर और रेंगमा आपको देखने को मिलेगा कहां पर आसाम में अब इसके बाद हम चलेंगे इस रीजिन में जिसका नाम है मेगालिया मेगालिया में कुछ interesting देखते हैं तो मेगालिया की जो हम बात करते हैं पहली बात यहां पर जो आपको ranges देखने को मिलेंगी जो आपको यहां पर hills देखने को मिलेंगे वो हिमालियन ranges का part नहीं है पहली बात ठीक है इस बात का आपको ध्यान रखना है तो आप बात आती है कि यह किसका पार्ट हैं एक्शलिए यह पार्ट है जो हमारा यह वाला रिजन है पुरा तो आपको पता है कि वो बला याता है तो पहले जो ये वाला रीजिन है और थोड़ा इधर आसाम वाला थोड़ा सा रीजन लेने तो यह भी पहले इसी का पार्ट हुआ करता था किसका पार्ट हुआ करता था यह जो प्लेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट और फिर बाद में यहां पर रिवर्स जो गंगा रिवर है वो आती थी तो वह बहुत सारे डिपॉजेट्स वगरे आपने सेडिमेंट्स वगरे लेकर आई और उसने आने वाले टाइम पर यहां पर पूरा लैंड का फॉरमेशन कर दिया ठीक है और वहां पर आज हम मेजरली बांगलादेश वाला रीजन हमको देखने को मिलता है तो आपको ध्यान कर रखना है कि यह जो मेघालिया वाले जो रीजन है और थोड़ा सा असाम का रीजन है यह पहले जो इंडियन प्लैट्यू है उसका ही पार्ट हुआ गरता था और यह जो मैंने फॉल्ट आपको बता इस एक्सेंचन आफ इंडियन प्लैट्यूर फ्लैट्यू तो कर्भी यहां पे जो लिखा हुआ है इक तो यह लेजम रलती हो गया यह घीए घीए इसलिए यह लिखा वा ता पार्ट और कर्वी प्लैट्यू ठीक है तो कर्वी मेघालिया जो फ्लैट्यू था वो पहले इंडियन पैनिसलिटूर प्लैट्यू का पार्ट हुआ करता था लेकिन ये उस से अलग हो गया और बीच में जो इनके गैप है जो fault है उसको बोलायाता है मालदा fault तो पहले यह किसके साथ जुड़ा हुआ था आपको यहाँ पर जार्खंड वाला जो रीजन है यहाँ पर राज महल हिल्स आपको देखने को मिलती है तो राज महल हिल्स से जुड़ा हुआ कर तरथा मेगालियन और कर्भी प्लैट्यो और आप बीच में क्या आ गया माल्दा गैप आ गया है तो मेगालिया में मेगालियन प्लतियू में आपको तीन रेंज व्क्राइश डेखने को मिलेंगी और आपको इनका और्डर पता होना चाहिए गॉर्ण और झाहिए गारोanking कासी GK Jano से G से Garo हो गया K से खासी हो गया तो GK और Jantia से Jano GK Jano से आपको इसका सीक्वेंस याद हो जाना चाहिए कि जब हम West से East की तरफ जाएंगे तो ये सीक्वेंस रहेगा अब बात कर लेते हैं Garo यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा उसके बात खासी एक important हो जाता है इसके बारे में कुछ और बातें कर लेते हैं जो आप शिलॉंग शिलॉंग जो है जो capital है मिखालिया की वो आपको यहीं पर खासी प्लैट्यू में देखने को मिलेगी यहाँ पर एक शिलॉंग पीग भी आपको देखने को मिलेगी खासी में ही उसके रावा खासी जो रीजन है यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है गारो वाले रीजन में भी होते हैं लेकिन खासी में particularly वो दो जगए हैं जिनका आपने नाम बार बार सुनाओगा कि यहाँ पर सबसे आदा वारिश होती है एक है आपका मौसिन राम और दूसरा है चेरापुंजी तो यहीं पर आपको देखने को मिलेगी ठीक है उसके बाद तीसरा जैन्टिया आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा देखने को मिलेगी कहां पर मिखा लिया और इस तरीके से जो हमारा नौर्थ इस्टन इलाका था वहाँ पर जो हमारी माउंटेन रेंजिस थी जो हमारी पीक्स थी उनको हमने कवर कर लिया और आई होप आप लोगं को एक अंडिस्टेंडिंग बन पाई होगी कि कौन कौन सी रेंजिस यहां पर हैं और थोड़ा याद भी हो गया होगा थोड़ा बार बार रिविजन करेंगे तो बहुत अच्छे से दिमाग में भी आपके बैट जाएगा अगर एक बार समराइज करें तो आपको पता हूने लेजिए कि सिकिम में हमको एक पीक देखने को मिलती है कंच galleries अगा और यहां पर आपको डाजिंग रेंग देखने को मिलती है उसके बाद अरुनाचल में हम जाते हैं तो हमको DMAM देखने को मिलते हैं ठीक है और उसके लाबाद दो पीक्स भी अरोनाचल में देखने को मिलती है आपको कांग्टो और नामचा बारवा नामचा बारवा जो है वो इस्टन मोस्ट पीक है हमालियास की और उसके बाद हम जब पूरोनचल माउंटेंस की बात करेंगे तो उपर मिश्मी आ जाएगा फिर पटकाई फिर उसके बाद नागा उसके बाद मनीपुर फिर उसके बाद मीजो और मनी के साथ आपको देखना है कि मनी जो है वह गोल मोटोल होती है इसलिए लाइव मोटोल को मनीपुर में को मिलेंगे और मीजोह का ही एकस्टेंशना आपको देखने को नाव पर जांपूई जो कि आपको त्रपूरा में देखने को मिलेगा और यहां ने गरेंगाले लोंगो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें और अपना feedback जरूर शेयर करें और फ्यूचर में आप क्या topics चाहते हैं वह भी आप comments में share कर सकते हैं और मिलता हूँ आपसे next वीडियो में तब अपनी हेल्थ का ख्याल रखें और अपनी नौलिज को बढ़ाते रहें जै हिंद जै भारत